बीजेपी ने इस वार नारा दिया है कि अब की वार 400 पार और फिर से मोधी सरकार और ये नारा महज चुनावी नारा बन करना रह जाए इसके लिए बीजेपी ने धरातल पर एक एक सीट पर फूख फूख कर कदम रखने का निर्ने लिया है और ये निर्ने भी ऐसा कि पूरी दिल्ली के जो आला नेतरत वह यानि कि बीजेपी का वो एक एक सीट पर जो सर्वे रिपोट आई है जो फीडवेक आया है उस पर काम कर रहा है कल इसी निर्ने के तहत कल बीजेपी का महामंधन हुआ दिल्ली में और महामंधन भी कोई ऐसा नहीं कि एक या दो या तीन या चार घंटे चला हो यह महामंधन चला पूरे साड़े नो से दस घंटे तक दो चलनों में यह महामंधन हुआ पहला चलन शुरूआ शाम को पांच वजे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के आवास पर जहां पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के साथ ग्रह मंतरी अमिश्य और बीजेपी अद्धक्ष जेपी नड़ा वेठे और करीब पांच से साड़े पांच घंटे तक वो यह मन्थन करते रहे इस मन्थन में जो करीब हफते वर से जो अलग-अलग राज्यों की जो चुनाव समिती यानि कि जो कोर गुरूप था उसके साथ घ्रहमंत्री अमिश् की रिपोर्ट आई थी जो उनका फीड़वेग आया था उन पर मंतन किया और फिर करीब साड़े दस वजे तीनों बीजेपी मुख्याले पहुंचे जहां पर करीब 11 वजे केंद्रे चनाव समिती की बैट्रेक हुई और केंद्रे चनाव समिती की बैट्रेक में एक एक करके जो राज्यों के जो कोर गृप थे जो उनके प्रमुख नेता थे उनको उनके साथ बैठे जिसमें सबसे पहले उत्ता प्रदेश के नेताओं को बलाया गया जिसमें मुख्यमंत्री होगी आदितरनात प्रदेश संगठन मंत्री धरंपाल प्रदेश अद्यक्ष गता उस आदार पर उनसे बात की गई और कई सारी सीटों पर चर्चा की गई जो सामने सुत्रों दावा किया है कि करीब तीस से चालीस सीटों पर जो फीडवैक यूपी की तरफ से लिया गया और माना यह जा रहा है कि करीब उसमें आट से दस जो मौझूद असांसद हैं उनका टिकेट कर सकता है पूरे 80 सीटों असी लोकसवा सीटों की बात करेंगे तो 15 से 20 सीट तक यह आकड़ा जा सकता है उसके बाद मध्या प्रदेश में बात हुई मध्या प्रदेश में जो सर्वे रिपोर्ट आई जो इस किंद्रे चुनाब सम्ति की बैटेक में तेया हु नर्मदापुरम इंदौर यह वो सीटे हैं जहां पर जो मौझूदा सांसत है जिनका फीडवे जिनका जो सर्वे रिपोर्ट है वो अच्छी नहीं आई तो इनका बोपाल इनका टिकेट कर सकता है बोपाल से प्रग्या ठाकुर का टिकेट करके किसी नए उम्मीदवार पर बीजेपी दाव लगा सकती है वहीं विदिशा में पूर मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान को बीजेपी वहाँ पर मौका दे सकती है इसके लावा जो सतना और जबलपुर सीटे सतना से क्योंकि गड़ेश सिंग विदानसवा चुनाब भी लड़े थे तो उनको वह मौ का मिल सकता है लेकिन पूरी तरह से सहमती नहीं वन पाई है क्योंकि जो नए जो सर्वे रिपोर्ट में कुछ दो से तीन नाम ऐसे आए जो काफी मजबूती से जिनके उपर कल की मीटिंग में चर्चा हुई है ऐसे यानि कि माना जाए कि चार से पांच जो यह जो पांच ल विदानसभा चनाव लड़ सके हैं तो उनकी जो सीट खाली है तो वहां पर नए चेहरों को मौका दिया जा सकता है इस तरह कि सहमती वंती ने जराई है उत्राखण में भी पांच जो लोक समाएं जिसमें से तीन पर सहमती वन रही है कि तीन पर जो मौजूदा सांसद है व और शन्जय बंडी इन तीनों को एक वार फिर से मौका दिया जा सकता है और जो समीक्रण है वहां के उन समीक्रणों को ध्यान में रखते हुए बीजेपी कुछ नए चेहरों को मौका दे सकती है कुछ नए लोग वहां पर पारटी जोइन कर सकते हैं जहां पर उनको मौका दिया जा सकता है इसी तरह से गोवा पर से चपाटने आ और दिल्ली में उनका पर नए नाम में बात की गई है जो वीरेंद्र सर्जदेवा हैं या महामंत्रियां हर्ष मलोत्रा उनका एक सीट पर नाम चल रहा है नई दिल्ली में सती शुपाध्या का नाम सबसे आगे है वहीं वांसुरी शुराज का भी नाम है और या इसके लाबा कोई केंद्रे मंत्री वहां पर आ सकता केंद्रे चुनाब संथी ने अभी फैसला रिजर्व रखा है आज या कल में या वह विश्य में आने वाले समय में इन पर फैसला हो सकता है और ऐसे बाकी के राज्यों पर भी चर्चा हुई है जहां पर यह चीजें हैं जिसमें हर्याना की बात सामने आई हर्याना पर भगवा फैराने का काम बीजेपी ने हर्याना में किया था लेकिन अभी जब सरकार राज्य सरकार बनी तो उसमें जेजेपी एक एहम गठवंदन जो उनका सहयूगी दल है वह सामने आया तो उनका भी दावा है कि वह एक से दो लोगसवा सीटों पर वह भी गठवंदन इसका भी फैसला किंद्री नितरत को करना है तो जब हर्याना चनाप समती के बैठक होगी तब फैसला होगा कि बीजेपी अपने दम पर ही सारी लोगसवा सीटों में जाएगी या जेजेपी को देगी या जेजीपी के साथ गठवंदन लोगसवा चनाप से पहले तूट ज है क्योंकि बीजेपी 2014 से लेकर 2019 का भी चनाप देखें तो हरवार सीटों का आकड़ा लगातर भड़ता जारो और इस वार वीजेपी ने खुद प्रधान मंत्री निर्यंद मोदी ने कहा भी है कि बीजेपी अपने दम पर 370 और NDA के जो सहयोगी दल है उनके दम पर 400 पार क के आंकड़े को पूरा करने के लिए